तो दोस्तों एसबीआई का बेस्ट लमसम प्लान मैं लेकर आपके लिए आ गया हूं, जहां पर आप पैसा इन्वेस्ट करके आने वाले समय में अच्छा खासा वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं आज आपके लिए लेकर आ गया हूं एसबीआई का बेहतरीन लमसम प्लान, जिसमें आप इन्वेस्ट करके रिटर्निंग बेहतरीन पा सकते हैं, अच्छा खासा वेल्थ बना सकते हैं, ताकि आने वाला समय आपका सेफ हो, सुरक्षित हो, किसी भी तरह का आपका लाइफ टेंशन में नहीं रहे। तो दोस्तों चलिए मैं आज शुरू करता हूँ। एसबीआई का बेस्ट लमसम प्लान जो है वह है SBI magnum mid cap fund, यानी आप इसमें इन्वेस्टमेंट करके अच्छा खासा रिटर्निंग पा सकते हैं। कितना पैसा कितना दिन में हो जाएगा मैं डिटेल इन्फॉर्मेशन आपके साथ रखने वाला हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन किसी भी लमसम में इन्वेस्टमेंट करने से पहले उसके दो चीज़ को देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो उसका होल्डिंग, क्योंकि होल्डिंग काफ़ी आवश्यक है, और रिटर्निंग। तो सबसे पहले मैं SBI Magnum mid cap fund का होल्डिंग दिखा देता हूं। तो होल्डिंग इसका इक्विटी सेक्टर में होने वाला है और डिफरेंट डिफरेंट कंपनियों में पचहत्तर कंपनियों में इस म्यूचुअल फंड के पैसे को इन्वेस्ट किया गया है। अब देखिए होल्डिंग क्यों आवश्यक है इस चीज़ को मैं समझा देता हूं। इक्विटी सेक्टर के डिफरेंट डिफरेंट यानी इस म्यूचुअल फंड का पैसा जो है हर सेक्टर में लगाया गया है। तो मान लीजिए कि किसी एक सेक्टर में यदि पैसा इन्वेस्ट है और वह सेक्टर का वह सेक्टर जैसे ही डाउन होगा तो उस सेक्टर के जितने भी शेयर होंगे, स्टॉक होंगे, सभी के रेट गिरेंगे और जैसे ही रेट गिरेंगे तो म्यूचुअल फंड का भी वेल्थ आपका डाउन होने लगेगा। इसलिए डिफरेंट डिफरेंट यानी हर सेक्टर में है तो किसी एक सेक्टर एक सेक्टर गिरेगा, दो सेक्टर गिरेगा, पाँच सात सेक्टर तो बचे रहेंगे, वो तो ग्रोथ करेंगे, तो वो चीज़ यहाँ मैनेज कर लेगा। इसीलिए डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में जहाँ पैसा लगा हो उसी में आपको इन्वेस्ट करनी चाहिए। अब इसके रिटर्निंग की बात कर लिया जाए तो इस SBI Magnum mid cap fund ने तीन सालों में तेईस पॉइंट उनचालीस परसेंट का रिटर्निंग दिया है, वहीं पाँच सालों में उनतीस पॉइंट उन्नासी परसेंट का रिटर्निंग दिया है और ऑल टाइम रिटर्निंग इसकी है इक्कीस पॉइंट जीरो फोर परसेंट। देखिए किसी भी म्यूचुअल फंड में लमसम में इन्वेस्ट करने के लिए उसके एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल के रिटर्निंग पे नहीं जाना चाहिए, उसका ऑल टाइम रिटर्निंग देखिए तो ऑल टाइम रिटर्निंग जो है इसका इक्कीस परसेंट है। इक्कीस परसेंट यह कभी भी आराम से निकाल कर दे देगी। तो और दूसरा चीज़ और भी क्या है कि वह म्यूचुअल फंड भी पुराना होनी चाहिए। तो ये चीज़ हो गया। अब चलते हैं कि यदि आप इस म्यूचुअल फंड में दो लाख रुपया लगाते हैं तो कैसे आप करोड़पति बन पाएंगे, कितना दिन में बन पाएंगे, इस चीज़ को मैं अब आपके साथ रखने वाला हूं। तो देखिए आप यदि इस म्यूचुअल फंड में लमसम करते हैं यानी एक मुश्त इन्वेस्टमेंट जो है दो लाख रुपया कर देते हैं और यह म्यूचुअल फंड इक्कीस परसेंट का रिटर्निंग यदि निकाल कर दे रही है, इक्कीस परसेंट आराम से दे देगी, क्योंकि ऑल टाइम में जब इतना दिया है तो आराम से यह दे देगी।
तो पंद्रह साल के बाद आपका दो लाख रुपया जो है चौंतीस लाख नवासी हजार हो जाएगा। यानी दो लाख लगा के पंद्रह साल के लिए भूल गए तो पंद्रह साल में वह चौंतीस लाख नवासी हजार हो जाएगा। वही कंपाउंडिंग की पावर के देख लीजिए कि पाँच साल यदि और रुक गए, बीस साल रुक गए तो बीस साल में नब्बे लाख इक्यावन हजार रुपया आपका हो जाएगा। वही पाँच साल और रुक जाते हैं यानी पच्चीस साल रुक गए तो वैसे ही आप करोड़पति बन जाएंगे। तो नब्बे लाख रुपया बीस साल में था और पाँच साल और रुक गए तो दो करोड़ चौंतीस लाख अठहत्तर हजार रुपया हो गए। यानी पाँच साल में ही पैसा आपका तीन गुना बढ़ गया। और यदि पाँच साल और वेट कर लिए और दो लाख रुपया लगा कर और तीस सालों के लिए यदि आप भूल गए तो तीस साल में छः करोड़ आठ लाख छियानवे हज़ार रुपया के आप मालिक हो जाएंगे। छः करोड़ रुपया यदि आपके पास हो गया तो छः लाख रुपया का महीना हर महीने निकाल कर भी ये करोड़ बना ही रहेगा। ये एस डब्ल्यू पी का कमाल है। तो एस डब्ल्यू पी पर भी मैं वीडियो लाने वाला हूँ, यदि वीडियो आपको चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों यह S B I Magna mid cap जो है आपके लिए लमसम के लिए बेहतरीन प्लान होने वाला है। तो यह वीडियो कैसा लगा, वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। और यदि इस चैनल पर पहली बार आए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं और वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाला वीडियो आपको मिल सके। मिलेंगे अगले टॉपिक पर, तब तक के लिए जय हिंद।